Welcome to Hindi class of fifth standard. बच्चों, पिछली क्लास में हमने लेसन नंबर 2 यानी Raj ka Sapna को पढ़ा था। इस क्लास में हम इस लेसन को संक्षिप्त में दोहराएँगे और इस लेसन में कौन-कौन से फल आए हैं उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी लेंगे। पहले हम इस लेसन को और एक बार दोहराएँगे। एक लड़का था, उसका नाम था राज। वह स्कूल से थका हुआ यानी टायर्ड होके घर लौटा। वह सीधे बेड पर सो गया। वह सपने देखने लगा। उसके सपने में फल का दरबार लगा था। दरबार में फलों का राजा आम बैठे थे। आप सबको पता है कि फलों का राजा कौन है। फलों का राजा है आम। आम यानी मैंगो। सिंहासन पर फलों का राजा आम बैठे थे। एक तरफ प्रधानमंत्री नारियल बैठे थे और दूसरी तरफ सेनापति केला बैठे थे। राजा आम का रंग केसरिया था यानी ऑरेंज कलर का था। आम का रंग कैसा था? आम का रंग ऑरेंज कलर का था। बाकी फल राजा आम के सामने बैठे थे। जब राजा ने दरबार शुरू करने को कहा तब सभी फल अपने अपने बारे में बोलने लगे। उसमें पहले अंगूर कहने लगे, हम दुनिया को मिठास देते हैं। क्या है बच्चों? अंगूर कहने लगे, हम दुनिया को मिठास देते हैं। अंगूर के बाद तरबूज और खरबूज साथ में बोले, हम गर्मियों के दिनों में लोगों की थकान एवं प्यास मिटाते हैं। अभी संतरे की बारी थी। संतरा कहने लगा, मेरा रस और मुझसे बनी मिठाइयाँ लोगों को खुश करती है। यानी उससे बनी मिठाइयाँ और रस लोगों को बहुत खुश करती है। अभी अमरूद की बारी थी। अमरूद बोलने लगा, मुझे देखते ही छोटे बड़े खाने के लिए दौड़ाते हैं। अमरूद यानी गुआवा यानी पेरू, बड़े हो या छोटे वो सबको पसंद आता है। अगला आता है पपीता। वह वज़न में बहुत भारी भी रहता है और सॉफ्ट भी रहता है और स्वीट भी रहता है। इसीलिए पपीता बोलता है, मैं कोमल और मधुर हूँ, लोग मुझे पसंद करते हैं। पपीते के बाद सेब बोलता है। सेब यानी एप्पल। जो कोई प्रतिदिन एक सेब खाएगा वह रोग या बीमारी से दूर रहेगा।
जो रोज़ एक एप्पल खाता है, वे रोग या बीमारी से दूर रहता है, यानी डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। आखिर में जामुन भाई बोलता है, मैं कसेला होते हुए भी औषधि बनाने का काम आता हूँ। यानी कसेला यानी कड़वा, कड़वा यानी बिटर, मैं बिटर होते हुए भी दवाई बनाने का काम आता हूँ। उतने में राज की आंखें खुल जाती है। उसने माँ को सभी सपने के बारे में बताता है और माँ हंसकर बोलती है, कक्षा की बातें याद करके सोया इसलिए सपना आया। बच्चों, मुझे पता है कि आप कई तरह के फल खाए होंगे। उन फलों में से कुछ फलों के बारे में हम आज जानकारी लेंगे। हमारे जीवन में फलों का बहुत महत्व है। हमारे शरीर में जाकर वे विटामिन, कैल्शियम आदि की कमी पूरा करते हैं। एक प्रसिद्ध कहावत है कि प्रतिदिन एक सेब खाए जाए तो जीवन भर डॉक्टर की आवश्यकता नहीं रहती है। कहने का तात्पर्य यह है कि प्रतिदिन आहार में फलों का उपयोग करने से व्यक्ति स्वस्थ रहता है। व्यक्ति को हमेशा फलों का सेवन करना चाहिए। फल ताज़े तथा ऋतु अनुसार खाना चाहिए। ऋतु के मतलब है सीज़न अनुसार खाना चाहिए। मौसम के फल ताज़े और पौष्टिक होते हैं। मौसम के अनुसार खाने जाने वाले फलों को सीजनल फ्रूट्स के नाम से जाना जाता है। ऋतु यानी सीज़न, जैसे कि गर्मियों के दिनों में हम आम, तरबूज खाए जाते हैं और बारिश के मौसम में जामुन, पोमोग्रेनेट आदि को खाए जाते हैं और सर्दियों के मौसम में कुछ फलों को खाए जाते हैं, जैसे कि ऑरेंज यानी संतरे, ग्रेप्स यानी अंगूर, पाइनएप्पल आदि को खाए जाते हैं। फल खाने से हमें क्या-क्या फ़ायदा होता है, एक एक करके देखेंगे। उसमें पहले आता है, फल खाने से हमें एनर्जी मिलती है, एनर्जी यानी शक्ति मिलती है। दूसरा आता है, शरीर को रोग से मुक्त बनाते हैं, यानी फ्रूट्स प्रिवेंट डिसीजेस, रोग यानी डिसीजेस। फल पाचन क्रिया के लिए लाभदायक है, यानी fruits are good for digestion.
फल खाने से मुहासों से छुटकारा मिलती है, यानी fruits helps to remove pimples. मुहासे यानी पिंपल्स। फल खाने से वज़न कम होता है। Benefits of fruit for weight loss. बालों के लिए फल बहुत फ़ायदेमंद है। Fruits are good for healthy hair. इसके अलावा फल के और भी फ़ायदे हैं। अभी हम इस पाठ में आए गए फलों के बारे में कुछ अधिक जानकारी लेंगे। पहले हम आम के बारे में जानेंगे। आम भारत का राष्ट्रीय फल है। आम फलों का राजा है। आम में विटामिन ए, सी और डी होता है। यह बहुत ही मीठा और स्वादिष्ट फल है। आम का रस दुनिया का सबसे पसंदीदा रस है। आम से अचार और जैम भी बनाए जाते हैं। सभी लोग आम खाने को पसंद करते हैं। केला एक गुच्छे में उगने वाले फल है। गुच्छा यानी बंच, बंच में उगने वाले फल है। इसे अंग्रेजी में बनाना कहते हैं। सभी फलों में केला एक ऐसा फल है जो बाजार में आसानी से मिल जाता है। यह अन्य फलों की तरह अधिक महंगे भी नहीं होता है। केले में vitamin A, vitamin C, vitamin E, vitamin K होता है। इसमें कुछ मिनरल्स भी रहते हैं, जैसे कि sodium, potassium, calcium, magnesium, zinc आदि। अभी हम अंगूर के बारे में जानेंगे। अंगूर एक स्वादिष्ट फल है। अंगूर को इंग्लिश में ग्रेप्स कहते हैं। यह स्वाद में खट्टा, मीठा तथा रसीला होता है। अंगूर के फल इसकी बेल पर बड़े-बड़े गुच्छों में उगती है। गुच्छा यानी बंच में उगती है। भारत में अंगूर काले तथा हरे दो प्रकार के होते हैं। अंगूर को सुखाकर किशमिश नामक मेवा तैयार किया जाता है। किशमिश यानी मनुक, मनुक को किया जाता है। अंगूर का प्रयोग जैम, जल्ली और वाइन बनाने में प्रयोग किया जाता है। अंगूर में फाइबर, प्रोटीन, विटामिन ए और विटामिन सी पाए जाते हैं। तो बच्चों, अभी हम तरबूज के बारे में जानेंगे। तरबूज यानी वाटरमेलन के बारे में जानेंगे। यह फल गर्मियों के दिनों में पाए जाते हैं। इस फल में पानी की मात्रा बहुत रहती है।
तरबूज वज़न घटने भी मददगार होता है। तरबूज में विटामिन ए काफ़ी होती है। तरबूज शरीर में पानी की कमी को पूरा करता है। संतरा एक खट्टा, मीठा और रसदार फल होता है। यह नारंगी रंग का होता है, यानी ऑरेंज कलर का होता है। इसी कारण इसे ऑरेंज के नाम से भी जाना जाता है। संतरा छिलकर खाए जाते हैं। संतरे के ऊपर इसका छिलका होता है जो बहुत ही मोटा होता है। संतरे में विटामिन सी रहता है। इसमें सिट्रिक एसिड भी पाए जाते हैं क्योंकि यह फल बहुत खट्टा होता है। इसके रस पीने से बहुत सारी बीमारियाँ भी कम होती है। अभी हम सेब के बारे में जानेंगे। सेब हरे और लाल रंग का होता है। सेब का जूस सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है। सेब खाने से खून साफ होता है और चेहरे पर रंगत आती है। रोज़ाना सेब खाने से जोड़ों में दर्द कम होता है, लीवर मजबूत होती है और कोलेस्ट्रॉल भी कम होती है। जामुन एक बैंगनी रंग यानी पर्पल कलर का गुठलीदार यानी सीड रहने वाला एक फल होता है। यह खाने में बहुत स्वादिष्ट होता है। जामुन बहुत सारे बीमारियों को दूर करता है। जामुन रक्त में शुगर की मात्रा को नियंत्रित करता है। जामुन के मौसम में इनके नियमित सेवन से डायबिटीज़ के मरीज़ को फ़ायदा होता है। जामुन के अलावा इसकी गुठलियाँ और पत्ते भी हमारे लिए लाभदायक है, खास करके डायबिटीज़ लोगों के लिए। मैंने कुछ फलों के ही जानकारी दिया है। इसके अलावा बहुत सारे फल जो हमारे लिए लाभदायक है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगले वीडियो में हम पाठ के संबंधित प्रश्नोत्तर, फिल इन the blanks और व्याकरण विभाग को पढ़ेंगे। धन्यवाद।